नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है CompetitionCommunity में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में आपने पिछले हफ्ते जितने भी current affairs के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़े हैं, जितने भी current affairs आपने पढ़ा है, उसका रिवीजन करेंगे आज के इस लेक्चर में। चाहे आपने निकायत मैम से पॉलिटी का करंट अफेयर पढ़ा हो, चाहे आपने आकाश सर से इकोनॉमिक्स का करंट अफेयर पढ़ा हो, चाहे आपने हेमंत सर से science and tech plus environment का करंट अफेयर पढ़ा हो, जितने भी उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं सबका रिवीजन आज के इस लेक्चर में हम करने वाले हैं। क्योंकि आप पढ़ कुछ भी लो, लेकिन जब तक आप उसका बेहतर तरीके से रिवीजन नहीं करोगे तब तक वो आपको लंबे समय तक याद नहीं रहेगा। और रिवीजन इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को क्रैक करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आज के इस लेक्चर में एक अप्रैल से दस अप्रैल के बीच में जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस किया गया है उनका आज हम यहां रिवीजन करने वाले हैं। ठीक बात, चलिए शुरू करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप CompetitionCommunity की टीम से जुड़ना चाहते हैं, बेहतरीन कंटेंट के साथ, बेहतरीन फैकल्टीज के साथ आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं, बेहतर मार्गदर्शन में करना चाहते हैं, तो CompetitionCommunity के मोबाइल एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर लें। इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप सीधा डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर गूगल प्ले स्टोर पर CompetitionCommunity सर्च करके भी मोबाइल एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। वहाँ पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट कंटेंट्स और कोर्सेज अवेलेबल हैं। और आप अपना काम करते रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा और चैनल पे सब्सक्राइब करते जाइएगा। हम अपना कर्म कर रहे हैं, आपका भी फर्ज बनता है कि आप भी अपना कर्म करते चलें, क्योंकि इस दुनिया में हर इंसान अपना कर्म करने के लिए आया है। ठीक बात, चलिए रिवीजन शुरू करते हैं। सबसे पहला टॉपिक हमने पढ़ रखा है, क्या है? सेकेंड क्षेत्र समझौता। सेकेंड क्षेत्र समझौता के बारे में जब भी किसी टॉपिक को डिस्कस यहां पर कर रहा हूं रिवीजन के फॉर्म में, तो थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालिएगा कि आपने इसके बारे में क्या पढ़ा है, या फिर जो भी कुछ कुछ पॉइंट शॉर्ट में जब मैं बताऊंगा, रिवीजन है तो बहुत फटाफट भागूंगा, तो ध्यान रखिएगा कि जब भी कोई शब्द मेरे मुंह से निकले तो याद करने की कोशिश कीजिएगा कि ये हमने पढ़ा था या नहीं, या फिर आपको याद है या नहीं, तभी प्रॉपर तरीके से हम बेहतर तरीके से रिवीजन कर पाए। अब देखो यहां पर आपको एमसीक्यूज भी मिल रहा है, current affairs भी मिल रहा है, सब्जेक्टिव current affairs भी मिल रहे हैं, मिसलेनियस भी मिल रहा है। हफ्ते भर में सात वीडियो current affairs के मिल रहे हैं। इसके बाद कुछ बचता है क्या? नहीं बचता है। रिवीजन भी आपका प्रॉपर हो रहा है, बेहतरीन तरीके से हो रहा है। तो हर एक वीडियो को फॉलो कीजिए। गारंटी है कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में current affairs के कितने भी क्वेश्चन आ जाए, और अगर करंट अफेयर के क्वेश्चन स्टैटिक फॉर्म में भी होता है तो वो क्वेश्चन आपसे जरूर सॉल्व होंगे। सर करंट अफेयर के क्वेश्चन सॉल्व नहीं होंगे, बहुत हद तक स्टैटिक क्वेश्चन भी सॉल्व होंगे, इसलिए फॉलो जरूर कीजिएगा। सेकंड समझौता एक यूरोपीय देशों के बीच में किया गया समझौता है, जिसमें छब्बीस यूरोपीय देश जो है वो शामिल हैं। अब ये छब्बीस यूरोपीय देशों के बीच में जो सेकंड समझौता है वो किस उद्देश्य के साथ में किया गया है? सेकंड समझौता एक वीजा नीति के तहत में समझौता किया गया है, यानी कि इन छब्बीस कंट्रीज के बीच में एक कंट्रीज दूसरे कंट्रीज के पास अगर पास जाते हैं या उस कंट्री में जाते हैं तो उन्हें किसी तरह से कोई सीमा प्रति, प्रतिबंध को झेलना नहीं पड़ेगा, किसी भी तरह से कोई वीजा नहीं देना पड़ेगा, सिर्फ आपको एकीकृत वीजा नीति के तहत चलना पड़ेगा, यानी कि एक कंट्री का वीजा आपने ले लिया तो इन 26 कंट्रीज में आराम से जा सकते हैं। यहां तक कि जैसे भारत में अगर मान लो कि छत्तीसगढ़ में अगर कोई पुलिस अधिकारी किसी क्रिमिनल को ढूंढते ढूंढते एमपी भी चले जाता सर्च ऑपरेशन के लिए, तो उसी तरह से इन 26 कंट्रीज के बीच में अगर किसी क्रिमिनल को ढूंढने के लिए दूसरे कंट्री में भी जाना है तो वो जा सकते हैं, यानी कि इन सीमाओं पर सभी पासपोर्ट और सीमा नियंत्रण को जो है वो समाप्त कर दिया गया है। अब पहले से ये सेकंड समझौता लागू है, लेकिन कोविड नाइन्टीन के दौरान कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे जो, जो कि फिर से पूरी तरह से इसे ओपन कर दिया गया है। तो सेकंड समझौता कब लागू हुआ था, कैसे लागू हुआ था, इन सब के बारे में हमने पढ़ रखा है। थोड़ा सा दिमाग पे जोर लगाओ और इसे वापस से रिवाइज करने की कोशिश करो, ठीक। चलिए, ये सेकंड समझौता से रिलेटेड यूरोपियन कंट्रीज हैं। टोटल मैंने बताया कितने कंट्रीज हैं, 26 कंट्रीज हैं यहाँ पर टोटल। तो इस तरह से ये कंट्रीज जो है सेकंड समझौता के अंतर्गत में आते हैं। अगला जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो गिलबर्ट एफ होंगबो को इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का क्या अपॉइंट किया गया है, महानिदेशक यानी कि डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किया गया है। कब से ये अपना पदभार संभालने वाले हैं, तो अक्टूबर 2022 से संभालने वाले हैं। अब गिलबर्ट एफ होंगबो के बारे में और क्या आपने पढ़ा था, याद करने की कोशिश कीजिए। टोगो याद आया, ये क्या है, एक अफ्रीकन कंट्री है, अफ्रीका का एक देश है जिसे पश्चिमी अफ्रीका में इसका लोकेशन है। टोगो के, टोगो इसमें क्यों न्यूज में आया था, क्योंकि ये टोगो के पूर्व प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। टोगो का राजधानी कहाँ है, लोम, एक बहुत ही छोटा सा कंट्री है लोम, रोम नहीं लोम, याद रखिएगा। और ये पहले ऐसे अफ्रीकी व्यक्ति हैं जिन्हें कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किया गया है। इसके अलावा हमने और क्या पढ़ा था, कृषि विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोष यानी कि international fund for agriculture development, इसके भी ये अध्यक्ष रह चुके हैं, इसका भी ये कार्यभार संभाल चुके हैं। अब यहां पर आपको और क्या याद रखना है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में याद रखना है। इसका गठन कब हुआ अगर पूछा जाता है तो 1919 में हुआ था। उस समय संयुक्त राष्ट्र नहीं, क्या होता था, राष्ट्र संघ। फिर संयुक्त राष्ट्र में ये कन्वर्ट कब हुआ, 1945। अब 1945 में संयुक्त राष्ट्र आया तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन पहली विशिष्ट संस्था बनी किसकी, संयुक्त राष्ट्र की। और सबसे पुरानी विशिष्ट संस्था कौन सी है अगर पूछा जाता है तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी आपको इतने पॉइंट्स को याद रखना होगा। अगला, स्टॉकहोम जल पुरस्कार 2022 प्रीलिम्स वनडे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। किसे मिला 2022 का यह पुरस्कार, नाम याद रखिएगा, विल्फ्रेड बूटसर्ट को जो है स्टॉकहोम इंटरनेशनल जल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, इनकी स्टॉकहोम जल पुरस्कार 2022 से इन्हें सम्मानित किया गया है। किस कार्य के लिए सम्मानित किया गया है? तो पर्यावरणीय वाष्पीकरण मूल्यांकन में उनके बेहतरीन कार्य के लिए है जो इन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और इस पुरस्कार को व्यापक रूप से जो है जल के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कहा जाता है, यानी कि जल का नोबेल पुरस्कार भी इसे कहा जाता है, इसलिए यह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। यह पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय जल संस्थान यानी कि स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट के द्वारा प्रदान किया जाता है। इस संस्था का स्थापना कब हुआ? 1919 में हुआ और प्रथम बार यह पुरस्कार भी 1919 में ही दिया गया। अब स्टॉकहोम कहाँ स्थित है और इसका मुख्यालय तो स्टॉकहोम में ही होगा, और स्टॉकहोम कहाँ स्थित है अगर पूछा जाए तो ये आपका स्वीडन में स्थित है। इस बात को भी आपको ध्यान में रखना होगा। क्लियर? आगे बढ़ें। चलिए अगला जो टॉपिक है राजस्थान दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है तो 30 मार्च। राजस्थान का स्थापना कब हुआ था? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान का स्थापना हुआ था। राजस्थान को राजपूतना भी पहले कहा जाता था। राजस्थान का मतलब क्या हुआ? राजाओं का स्थान। राजस्थान अभी अगर वर्तमान समय में देखोगे तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। कितना है इसका क्षेत्रफल? तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस स्क्वायर किलोमीटर। अगर पॉपुलेशन वाइज राजस्थान की बात करें तो देश का सातवां सबसे बड़ा राज्य है। इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान रखिएगा। राजस्थान की अगर हम लोकेशन की बात करें तो इसका एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी है जो कि पाकिस्तान से लगता है वेस्ट साइड में, जहां पर जैसलमेर, बाड़मेर और बीकानेर जैसे जिले आ जाते हैं। अगर हम क्लॉकवाइज इसके बॉर्डर को देखें और कौन-कौन राज्यों से लगता है तो वो भी याद रखिएगा, पंजाब, हरियाणा, उसके बाद उत्तर प्रदेश, उसके बाद मध्य प्रदेश और इसके बाद गुजरात। ये क्रम भी आपको याद रखना होगा। राजस्थान के बारे में हमने और क्या पढ़ा था कि राजस्थान में छोटे बड़े 22 देसी रियासतें हुआ करते थे और एक से एक बड़े महारथी राजा हुआ करते थे जिनको भारत में विलय करना आसान काम नहीं था। कुछ तो जैसे जोधपुर हो गए या जैसलमेर हो गया, ये तो पाकिस्तान के साथ जाना चाहते थे, लेकिन फिर भी इनका भारत में विलय हुआ। तो राजस्थान एक बहुत बड़ा स्टेट हो जाता है और राजपूतानों का घर रहा है राजस्थान, तो ये इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसका विलय का कार्य जो है 1948 में शुरू, शुरू हुआ था और कब तक चला था? 1956 तक, यानी कि लगभग 8 साल 7 महीनों तक इसका जो है पूरा प्रोसेस चला था राजस्थान को विलय करने के लिए। ठीक, अगला ऑस्कर पुरस्कार 2022, क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है, किसी न किसी एग्जाम में देखा ही जाता है। हमने सब कुछ पढ़ लिया है तो फटाफट यहां पर रिवीजन भी कर लेते हैं। ऑस्कर पुरस्कार को और किस नाम से जाना जाता है? तो अकादमी पुरस्कार भी आप इसे कह सकते हो। कौन सा क्रम था? तो नाइन्टी फोर्थ था। अब आ, किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो यह पुरस्कार समारोह जो है Academy of Motion Picture Arts and Science APPMS द्वारा इसे प्रस्तुत किया जाता है। 27 मार्च 2022 को लॉस एंजलिस में समारोह आयोजित किया गया। कहां? तो डॉल्बी थिएटर में आयोजित किया गया। 1 मार्च 2021 से लेकर 31 दिसंबर 2021 तक जितने भी मूवीज रिलीज हुई थी उनके आधार पर वर्ल्ड वाइड ऑस्कर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है विभिन्न लोगों को। आपको क्या याद रखना है? Best picture CODA, best actress Jessica Chastain, कौन सी <coughs> सॉरी <coughs> कौन सी मूवी के लिए? The Eye of Tammy Faye. The Power of the Dog के लिए जेन कैंपियन को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला। बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला? मिला will will Smith को किंग रिचर्ड मूवी के लिए। तो ऑस्कर 2022 से रिलेटेड कम से कम आप इतने पॉइंट्स को तो याद रखिएगा ही रखिएगा। बात समझ में आ रही है? आगे बढ़ें। चलिए अगला, भारत ने यूनाइटेड नेशन वुमेन के लिए पांच लाख डॉलर का योगदान दिया है ताकि वुमेन एम्पावरमेंट को बढ़ाया जा सके, वुमेन इक्वालिटी पर फोकस किया जा सके। और पांच लाख डॉलर भारत ने यूनाइटेड नेशन वुमेन में इसलिए दिया है ताकि भारत में भी वुमेन एम्पावरमेंट के लिए दुनिया की नजरें पड़े, वुमेन इक्वालिटी के लिए नजरें पड़े और भारत भी इस क्षेत्र में बेहतरीन कार्य कर सके। और इसके बारे में जितनी चीजें मैंने बताया था आप एक बार सोचने की कोशिश कीजिए, याद करने की कोशिश जरूर कीजिए। अगला topic, fast and secure transmission of electronic records, मतलब फास्टर। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि फास्टर क्या है, तो फास्टर को हाल ही में लॉन्च किया गया है। फास्टर एक सॉफ्टवेयर है, किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस यानी कि भारत के chief justice N V Ramana द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। उद्देश्य क्या है? तो न्यायिक प्रक्रिया को फास्ट करने के लिए इसे लाया गया है। जैसे मान लीजिए कि अगर एक जेल में कैदी है और उस कैदी को कोर्ट के द्वारा बेगुनाह साबित करके उसे तत्काल रिहा करने का निर्देश दिया है, फिर भी जो पेपर प्रोसेस होता है इतना लंबा होता है कि उसे एक से दो महीने और जेल में ही बिताना पड़ता है। तो इस प्रक्रिया को एक सॉफ्टवेयर के जरिए फास्ट किया जा सके जिसका नाम है faster and secure transmission of electronic record faster, ताकि कोर्ट का आदेश जैसे ही आए इस सॉफ्टवेयर के जरिए जेल अध्यक्ष यानी कि जेल के अधिकारी को पहुंचे और तुरंत उसे रिहा किया जा सके। तो इसलिए इसे लॉन्च किया गया ताकि कोर्ट और जो सेंट्रल जेल है या फिर जेल है उनके बीच में प्रोसेस बहुत फास्ट हो। और इसके लिए हाई कोर्ट स्तर पर तिहत्तर नोडल अधिकारी को अपॉइंट किया गया है। और इसके लिए सॉफ्टवेयर के लिए जो है एक सुरक्षित मेल को भी डिजाइन किया गया जिसे पाथवे मेल आईडी कहा जाता है, ताकि सारी चीजें जो हो बहुत सिक्योर हो, लीक ना किया जा सके उसे। क्लियर बात है, समझ आ रही है। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? एक अप्रैल को भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा स्थापना दिवस मनाया जाता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गठन कैसे हुआ था? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गठन हुआ था आरबीआई एक्ट 1934 के तहत हुआ था। कब? 1 अप्रैल 1935 को इसका गठन हुआ था। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से पहले कौन सा बैंक सेंट्रल बैंक हुआ करता था? उसका नाम था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, जो कि imperial bank of India act 1920 के तहत गठित किया गया था 2021 में। और उस समय तीन प्रेसिडेंशियल बड़े-बड़े बैंकों को मर्ज करके Indian, imperial bank of India बनाया गया था। उसके बाद 1934 के एक्ट के तहत आरबीआई का गठन किया गया, याद है ना? अब, अब समझ आ रहा है ना? अब क्या है इसमें? अब आरबीआई का सबसे पहला मुख्यालय 1935 में जब इसका गठन किया गया तो कहां था? कोलकाता में। याद आ रहा है? हमने सब कुछ पढ़ा था ना। अब 1937 में इसका मुख्यालय जो है कहां ट्रांसफर होता है? मुंबई में। और वर्तमान समय में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहां है? मुंबई में। अगर आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है और इस क्वेश्चन का जवाब मैं आपसे चाहता हूं तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करिएगा कि आरबीआई का कितना क्षेत्रीय कार्यालय वर्तमान समय में स्थित है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगला टॉपिक है विश्व का पहला वन्य जीव बॉन्ड, यानी कि विश्व में पहला ऐसा बॉन्ड जारी किया गया है जो कि पूरी तरह से वन्य जीवों के लिए है। और इस बॉन्ड को किसने जारी किया है? तो विश्व बैंक ने जारी किया है। विश्व बैंक के 4-5 एजेंसीज हैं जो काम करती हैं, उसमें से एक कौन सा है? International bank for reconstruction and development, यानी कि आईबीआरडी। और कौन से वन्यजीवी के लिए यह बॉन्ड जारी किया गया है? तो उसका नाम है, क्या है? तो उसका नाम है राई, ब्लैक राइनो, यानी कि इसे काला गेंडा भी कहा जाता है। और दुनिया में इसे संरक्षित करने के लिए, क्योंकि ये आईयूसीएन के रेड लिस्ट में है, यानी कि लुप्तप्राय प्रजाति में है, और इसके लिए लगभग 150 मिलियन डॉलर का जो है वो फंड जुटाया गया है ताकि ब्लैक राइनो का सतत विकास हो सके। और ये शुरुआती दौर में जो है दक्षिण अफ्रीका के दो प्रोटेक्टेड एरियाज में इसे लागू किया गया, जिसमें से पहला है एडो एलिफेंट नेशनल पार्क और दूसरा है ग्रेट रिवर नेचर रिजर्व। इसी क्षेत्र में ब्लैक राइनो होते हैं, इन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए इन दो क्षेत्रों में लागू किया गया है। अगर ये सफल होता है, क्योंकि अभी जो है एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर इसे लागू किया गया है, और अगर सफल होता है तो इसे बाकी क्षेत्रों में भी लागू किए जाने की पहल की जाएगी, याद रखिएगा। ठीक, अब आईएनएस वलसुरा, आईएनएस वलसुरा जो है 1942 से कार्यरत है और आईएनएस वलसुरा हाल ही में न्यूज में इसलिए है क्योंकि इसे बहुत ही प्रतिष्ठित प्रेसिडेंशियल कलर यानी कि राष्ट्रपति निशान प्रदान किया गया है। और राष्ट्रपति निशान किसी सैन्य क्षेत्र में या किसी सैन्य उपकरण को तब प्रदान किया जाता है जब वो युद्ध और शांति दोनों ही स्थितियों में राष्ट्र के लिए जो है असाधारण सेवा प्रदान करे।
और भारतीय वायुसेना पहला एक सशस्त्र सेना है जिसे प्रेसिडेंशियल सम्मान से यानी कि निशान से सम्मानित किया गया था। और कब किया गया था? 27 मई 1951 को। तब भारत के तत्कालिक राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और हाल ही में आईएनएस वलसुरा को प्रेसिडेंशियल निशान प्रदान किया गया है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो सकता है, डिस्कस किया जा चुका है। हेमंत प्रधान सर बहुत विस्तार में डिस्कस किए हैं और मैंने एमसीक्यूज में भी कुछ कुछ किया था। अगला जो टॉपिक है वो भी इंपॉर्टेंट है, नेत्र परियोजना किसके द्वारा लागू किया गया या किसके द्वारा संचालित किया जाता है? अगर प्रश्न पूछा जाता है या किस क्षेत्र से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है तो आपको पता होना चाहिए। फुल फॉर्म है नेत्रा परियोजना का network for space objects tracking and analysis. मतलब अंतरिक्ष में जो सैटेलाइट निष्क्रिय हो चुके हैं, जो सैटेलाइट वर्तमान समय में कार्य नहीं कर रहे हैं, वो भी तो स्पेस में ही होंगे, वो भी कहीं ना कहीं घूम रहे होंगे, तो उससे पृथ्वी पे तो खतरा है ही कि कहीं अगर गिर जाए तो नुकसान हो सकता है, और स्पेस में भी खतरा है क्योंकि जो वर्तमान समय में सैटेलाइट कार्य कर रहे हैं, हो सकता है इससे टकराकर वो निष्क्रिय हो जाए तो करोड़ों का नुकसान हो सकता है। तो इसे ट्रैक करने के लिए, इसका एनालिसिस करने के लिए कि कैसे इसे एकत्र करके इसे नष्ट किया जा सके, इसीलिए नेत्र परियोजना को जो है भारत सरकार इसरो द्वारा जो है 2019 में लॉन्च किया गया था। अब इसी प्रणाली के तहत टेलीस्कोप रडार को भी स्थापित किया जा रहा है ताकि इनका ट्रैकिंग जो है बेहतर तरीके से किया जा सके और लगभग पृथ्वी से 1500 किलोमीटर की दूरी पे इस तरह की सुविधा जो है ट्रैकिंग सुविधा का इस्तेमाल किया जाने वाला है। तो इस तरह से एक प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली आप इसे कह सकते हो नेत्रा परियोजना को। इसके बारे में आपको याद रखना है, इसरो द्वारा इसका संचालन किया जा रहा है। अगला टॉपिक, असम, नागालैंड, मणिपुर के हिस्सों से जो आफ्सपा एक्ट लागू था वहां, उसे आंशिक रूप से वापस ले लिया गया है केंद्र सरकार की तरफ से। अब जब आंशिक रूप से वापस ले लिया गया है तो यह भी कहा जा रहा है कि आफ्सपा अब अंत की ओर है और आफ्सपा बहुत ही विवादित एक्ट है क्योंकि आफ्सपा के बारे में निखत में भी बहुत विस्तार से पढ़ा चुकी है, मैंने भी आपको पढ़ाया था एमसीक्यूज वाले सेशन में। आफ्सपा का मतलब क्या है? Arm forces special power act 1958। नाम से ही क्लियर है, स्पेशल पावर यानी कि आर्म फोर्सेस को स्पेशल पावर दिया जाता है। वो स्पेशल पावर क्या होता है? वो स्पेशल पावर ये होता है कि अगर उस क्षेत्र में आफ्सपा लागू है और उस क्षेत्र में अगर आप कानून का उल्लंघन करते हैं या हथियार और बंदूक बम वम से बरामद से आप पकड़े जाते हैं तो आपको सीधा गोली भी मारा जा सकता है, आपकी मृत्यु भी हो जाती हो सकती है और बिना सर्च वारंट का आपकी तलाशी ली जा सकती है, छापेमारी की जा सकती है। तो ये कुछ स्पेशल पावर दिए गए हैं, बहुत सारे इस पे ब्लेम भी लगे हैं और लगभग 1500 ऐसे कहा जाता है कि 1500 से अधिक मुठभेड़ हुए, जिसका केस जो है किसी न किसी कोर्ट में चल रहा है, चाहे सुप्रीम कोर्ट में हो चाहे हाई कोर्ट में हो, तो इसलिए विवादों में भी रहा है।
वर्तमान समय में भारत के पांच राज्यों में है, असम, नागालैंड, मणिपुर और इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश के भी कुछ हिस्सों में लागू है और जम्मू एंड कश्मीर के भी कुछ हिस्सों में यह एक्ट जो है वो लागू है। अब इसे इन क्षेत्रों से आंशिक रूप से वापस लिया गया है, इसलिए यह न्यूज में है। क्लियर हो रही है बात। और इस अफस्पा में एक एक्ट है जिसके सॉरी धारा है जिसे कि धारा तीन आ, तीन कहा जाता है। और इस धारा के अंतर्गत जो अफस्पा एक्ट शुरू में आया था वो पूरा पावर राज्यों को देता था कि आप अपने क्षेत्र में इसे लागू कर सकते हैं, जिस क्षेत्र में जिस राज्य अफस्पा के अंदर में आते थे। लेकिन धारा तीन के तहत जो कि 1972 में अमेंड हुआ, इसे सेंट्रल गवर्नमेंट को भी पावर देता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट भी चाहे तो किसी एरिया में लगा सकती है अफस्पा, और राज्य भी लगा सकती है राज्यपाल के परामर्श से। ठीक बात। अगला पांचवा बिम्स्टेक सम्मेलन 2022, सबसे पहला पॉइंट याद करिए किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया गया, तो वर्चुअली रूप से श्रीलंका की अध्यक्षता में इसका आयोजन किया गया। अब बिम्स्टेक की बात कर रहे हैं तो सार्क के को आज के समय में निष्क्रिय ही समझो, क्योंकि बहुत सारों से उसका शिखर सम्मेलन आयोजित नहीं हुआ है और लगभग वो किसी भी तरह से कोई कार्य भी नहीं कर रहा है। और भारत को अपने पड़ोसी देशों के साथ में रिलेशन को बेहतर करने के लिए एकमात्र मंच बच जाता है वो है बिम्स्टेक, और बिम्स्टेक भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए यहां से आपसे क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, क्योंकि इस बिम्स्टेक में ना तो पाकिस्तान है ना चाइना है, और बाकी पड़ोसी देशों के साथ रिलेशन इंप्रूव करने के लिए एकमात्र जो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है वो बिम्स्टेक है। बिम्स्टेक का पूरा नाम है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. इसका गठन कब किया गया? 6 जून 1997 को किया गया था। डिक्लेरेशन याद रखिएगा, कौन से डिक्लेरेशन के तहत इसका गठन किया गया, तो डिक्लेरेशन का नाम है बैंकॉक डिक्लेरेशन। और पहला सबमिट कहां आयोजित हुआ था? तो पहला सबमिट थाईलैंड में यानी कि बैंकॉक में हुआ था। प्रेजेंट चेयर कौन है, यानी कि प्रेजेंट अध्यक्षता किसके पास है? श्रीलंका के पास है। इसके मेंबर के बारे में याद रखिएगा, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड इसके सदस्य हैं। और सेक्रेटरिएट यानी कि सचिवालय कहाँ है? तो ढाका में स्थित है। ठीक, अगर बिम्स्टेक के बारे में देखोगे तो इसका टोटल पॉपुलेशन, वर्ल्ड का जो टोटल पॉपुलेशन है 22% पॉपुलेशन इसके पास है। इसका अगर जीडीपी देखोगे तो twenty, two point seven trillion dollar का जो है इन कंट्रीज के पास में इसका जीडीपी है। क्लियर बात है। चलिए आगे, भारत भाग्य विधाता कार्यक्रम इंपॉर्टेंट है। पिछले एमसीक्यूज जब डिस्कस कर रहे थे तो उसमें एक टंग स्लिप कह सकते हो या थोड़ा सा मिस्टेक कह सकते हो। मैंने आपको बताया था 27 मार्च से लेकर 3 अप्रैल तक, लेकिन इसका सही आंसर होगा 25 मार्च से लेकर 3 अप्रैल तक, चूंकि यह एक 10 दिवसीय कार्यक्रम है। अब भारत भाग्य विधाता कार्यक्रम का पूरा क्या नाम है? लाल किला भारत भाग्य विधाता कार्यक्रम। अब लाल किला यानी कि इसका आयोजन कहाँ हुआ? इसका आयोजन नई दिल्ली में हुआ। ठीक, अब कौन से मंत्रालय के द्वारा या किसका द्वारा आयोजन किया गया? तो संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार द्वारा इसका आयोजन किया गया। लाल किले की बात आती है तो लाल किले का निर्माण किसने करवाया? शाहजहां ने इसका निर्माण किया। लाल किले का निर्माण कब किया गया? सत्रहवीं शताब्दी में। और इसे मुगलों का निवास भी कहा जाता था क्योंकि इसका निर्माण मुगलों के द्वारा ही करवाया गया था। आगरा का ताजमहल भी शाहजहां ने ही बनवाया सत्रहवीं शताब्दी। उसके बाद मुगलों के बाद मराठों ने भी इस लाल किले पर शासन किया और उसके बाद ब्रिटिश इंडिया के द्वारा जो है लाल किले पे शासन किया गया। तो इस तरह से आप भारत भाग्य विधाता कार्यक्रम के बारे में भी याद रखिएगा। अमृत महोत्सव के तहत इसका आयोजन किया गया है। भारत के आर्ट एंड कल्चर को प्रदर्शित करने के लिए जो है इसका आयोजन किया गया। तो इस तरह से रिवीजन सेशन हमारा हुआ समाप्त। जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के आधार पर रिवीजन किया जा सकते हैं तो थोड़ा सा दिमाग पर जोर डालिएगा और सारी चीज़ों को रिवाइज करने की कोशिश कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ अगर बेहतर तरीके से आपने रिविजन किया तो कभी नहीं भूलेंगे। ठीक बात, तो आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.